भोजपुरी पावर स्टार पवन सिंह और स्मृतिसिन्हा के रिश्ते को लेकर आजकल भोजपुरी इंडस्ट्री का बाजार गरमाया हुआ है। अब ऐसे में स्मृतिसिन्हा ने इन सारे मामलों पर चुप्पी तोड़ते हुए क्या कहा है, चलिए हम आपको बताते हैं। हाल ही में एक इंडियन पोर्टल को इंटरव्यू देते वक्त स्मृतिसिन्हा ने अपने और पवन सिंह के रिश्ते पर खुलासा किया और जमकर भड़ास निकाली उन नए यूट्यूबरों पर जो कि बेवजह की खबरें बनाते हैं। जी हाँ, आजकल आप देख रहे होंगे कि भोजपुरी इंडस्ट्री में स्मृतिसिन्हा और पवन सिंह के रिश्ते को लेकर बहुत कुछ कहा जा रहा है। तो स्मृतिसिन्हा ने जो कहा है हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर स्मृतिसिन्हा ने ये कहा है कि मैं और पवन सिंह एक दूसरे को बहुत पहले से जानते हैं। ना मैं इंडस्ट्री में नई हूँ, ना पवन सिंह इंडस्ट्री में नए हैं, ना ही कुछ ऐसा नया हो रहा है कि कोई जोड़ी back to back Bhojpuri industry में काम कर रही है। हम एक दूसरे के साथ कंफर्टेबल हैं, इसलिए हम काम कर रहे हैं। आगे बात करते हुए स्मृतिसिन्हा ये कहती है कि पवन सिंह और ज्योति सिंह का तलाक लगभग दो साल पहले से ही चल रहा है। मैं पवन सिंह से पाँच से छः महीने पहले ही मिली हूँ। हम दोनों में एक अलग सी बॉन्डिंग है। जहां तक पवन सिंह की बात है, पवन सिंह बड़े दिल वाले हैं, यारों के यार हैं, बड़े ही चरित्रवान हैं और उनके साथ काम करना मुझे अच्छा लग रहा है। हमारी केमिस्ट्री अच्छी है एक दूसरे के साथ, तो इसलिए लोग इस तरह के सवाल उठा रहे हैं। लेकिन अगर बात की जाए कि मेरे और पवन सिंह के रिश्ते के बारे में, तो हम सिर्फ एक अच्छे दोस्त हैं और कुछ भी नहीं। यहाँ सारी अफवाहों को फुल स्टॉप लगा दिया है एक्ट्रेस स्मृतिसिन्हा ने। साथ ही साथ उन्होंने उन यूट्यूबरों की भी क्लास लगाई जो कि नए-नए सोशल मीडिया पर हैं और बेवजह की बेतुकी खबरें बनाकर लाइमलाइट में आना चाहते हैं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए।